अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, आज के वीडियो में बताने वाला हूं कि अलिनमा बैंक का कार्ड किस तरह से प्रिंट कर सकते हैं, किस तरह से एक्टिवेट कर सकते हैं। इससे पहले मैं बताया था किस तरह से अलिनमा बैंक में आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, और आज मैं बैंक में आ गया हूं ATM card print करने का जो सिस्टम है वो बताने वाला हूं। इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको सही जानकारी, बरोबर जानकारी मिल सके और अपने हाथों से वीज़ा कार्ड हासिल कर सकते हैं फ्री में, कोई भी चार्ज नहीं है।
सबसे पहले अलिनमा के सेल्फ सर्विस मशीन पे जाकर इंग्लिश पे क्लिक करें। इंग्लिश पे क्लिक करें, उसके बाद कुछ ऑप्शन आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं ओपन न्यू अकाउंट, यहाँ पे पहले क्लिक करना पड़ता है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे इकामा नंबर, मोबाइल नंबर मांगेगा, तो इकामा नंबर हम फटाफट डाल देते हैं जो भी इकामा नंबर है। और ATM card print करने से पहले आपको ऑनलाइन अकाउंट ओपन करना पड़ता है। उसके बाद यहाँ पे ओके करें, उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगता है तो अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दें। तो ये तरीका है, आप इस वीडियो को सही से देखें ताकि आप अपने हाथों से अपना कार्ड प्रिंट कर सके। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ओपन न्यू अकाउंट नाउ पे क्लिक करें, कंफर्म पे क्लिक करें। कंफर्म पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके नंबर पे एक कोड जाएगा, उस कोड को यहाँ पे दर्ज कर देना है, क्योंकि हर एटीएम का हर सिस्टम होता है। तो इस एटीएम का पहले ये सिस्टम है, तो ये तरीका आजमाएं। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर दे तो देख सकते हैं ये अकाउंट कंफर्म हो चुका है, यानी रजिस्टर हो चुका है इस एटीएम में। उसके बाद यहाँ पे लॉग आउट का ऑप्शन आएगा नीचे, ये लॉग आउट का ऑप्शन आएगा नीचे यहाँ पे, तो आपको लॉग आउट कर देना है। यहाँ पे शो हो जाएगा इकामा नंबर, मोबाइल नंबर। तो सबसे पहले लॉग आउट कर देते हैं। लॉग आउट करेंगे तो ये फिर से शुरू हो जाएगा। तो इंतज़ार करते हैं क्योंकि ये लॉग आउट का ऑप्शन आ रहा है, थोड़ा देर वेट करें क्योंकि हर एटीएम का हर सिस्टम होता है। तो यहाँ पे लॉग आउट होने के बाद फिर से ये ऑप्शन आ गया, देख सकते हैं। फिर से इंग्लिश पे क्लिक करें। इंग्लिश पे क्लिक करने के बाद ये पहले कुछ और सिस्टम था, अभी कुछ और सिस्टम है। उसके बाद फिर से कार्ड पे क्लिक करें, उसके बाद यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे फिर से इकामा नंबर मांगा जाएगा आपका, जो भी इकामा नंबर है वो यहाँ पे डाल दे। तो ऑनलाइन पहले अकाउंट ओपन कर ले, पहले वाला वीडियो देखकर या इस वीडियो को लास्ट में आएगा क्लिक करके देख सकते हैं। तो ओके पे क्लिक करते हैं, उसके बाद आपसे यहाँ पे फिंगर मांगा जाएगा, तो यहाँ पे अपना फिंगर एक्टिवेट कर दे। यहाँ पे लाइट जलेगा तो अपना फिंगर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं फिंगर थोड़ा दबा के रखना है ताकि यहाँ पे फिंगर आसानी से एक्टिवेट हो जाए। तो यहाँ इंतज़ार करते हैं क्योंकि जब तक फिंगर नहीं एक्टिवेट नहीं होगा जब तक आपको सही से देना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कार्ड का ऑप्शन आ चुका है, न्यू कार्ड का, तो प्रिंट का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपका यहाँ पे कुछ डिटेल्स हो जाएगा, कार्ड पे क्या नाम रहेगा, जीरो फीस है, कोई चार्ज नहीं है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ये कार्ड प्रिंट होना स्टार्ट हो गया है। हर एटीएम का कुछ ना कुछ सेटिंग अलग होता है। काफ़ी बार ऐसा है, पहले जो दूसरा एटीएम का मैं एक वीडियो बनाया था, वीडियो नहीं बनाया था लेकिन मैं ट्राई किया था, वहाँ पे डायरेक्ट प्रिंट कार्ड का ऑप्शन आता है, लेकिन अभी अकाउंट ऑनलाइन ओपन करते हैं तो यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ता है पहले, उसके बाद रजिस्टर हो जाएगा, उसके बाद एटीएम प्रिंट करने का ऑप्शन आता है। शुरू में नहीं शो हो रहा है तो यहाँ पे देख सकते हैं सेकेंड चालू हो रहा है, तो हमारा कार्ड धीरे धीरे अब निकलने वाला है, थोड़ा इंतज़ार करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सेकेंड चालू हो रहा है, हो गया है। धीरे धीरे आपका कार्ड प्रिंट होगा, उसके बाद आपका कार्ड आ जाएगा। तो थोड़ा इंतज़ार करते देख सकते हैं कार्ड आ गया। तो यहाँ पे कार्ड निकालते हैं, देख सकते हैं ये कार्ड है। अभी का कार्ड कुछ नया है, पहले का कार्ड कुछ और था, अभी का कार्ड थोड़ा नया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कार्ड प्रिंट हो चुका है कंप्लीट। जो भी कार्ड आप प्रिंट करना चाहते हैं आसानी से प्रिंट कर सकते हैं और बाद में किसी एटीएम मशीन में जाकर उसे एक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा, अपना पिन कोड जो भी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं।